आज हम चितिज बुप से कक्षा नौभी में पार्ट ग्यारा सवईये पढ़ेंगे जो रस्खान जी के द्वारा लिखे हुए हैं रस्खान जी का जनम 1548 में हुआ और इनका नाम सैयद इब्राहिम था और बच्चों तिल्ली के आसपास के रहने वाले थे इनकी वरत्यू 1628 में हुई और इनकी रचनाएं हैं सोजान, रस्खान और प्रेमबाटिका जो उपलब्ध कृतियां हैं और रचनावली के नाम से इनकी रचनाओं का संग्रा मिलता है तो आज हम पढ़ेंगे रस्खान के सवईये का पार्ट का सारांस जो है प्रस्थू पार्ट में कभी ने रस्खान के सवईये में संक्लित किया है कि रस्खान के द्वारा रचित पहले दूसरे सवईयों में कृष्ण के बारे में बताया है और उनकी मदूर मुरली सुनने के उनकी आकरसब मुस्कुराट के प्रभा को बढ़नित किया है तथा कभी गोपियों की विवस्ता का बढ़नन करते हुए गोपियों का चाहे कर स्री कृष्ण के प्रेम के अभाव में नहीं रह सकती इसके बारे में बताया है अब हम पढ़ेंगे सवईयों का आर्थ पहले हम सवईयों को पढ़ेंगे मानुस हो तो वही रस्खानी बसो ब्रजगोकुल गाओं में गाओं के ग्वारत जो पसु हो तो कहा बस मेरो चरो नितनंद धेनू मजहरत फिर पाहन हो तो वही गिरे जो कियो हरी छत्र पुरत धारन जो खग हो तो बसे रो करो मिली कालिंदी कूल कडंब की डारन भावारत है इसका उक्त पंक्तियों का कभी रस्खान के उद्रत है कि कभी ने इन पंक्तियों के माध्यम से कहना चाहा है कि उनका पुनर जन्म होता है और वे मन्यूस की योनी में जन्म लेकर ब्रज के गौालों के साथ रहना चाहते हैं यदि उनका पक्षी के रूप में जनम होता तो वे ब्रज के नंद की गाउं के रूप में जनम लेना चाहते हैं और पर्वत का पत्थर बन कर रहना चाहते हैं हरी अर्थाथ स्री कृष्णा ने कहा अपनी तरजनी पर उठाकर उन्होंने प्रजवासियों को इंद्र के रे प्रकोफ से रक्षा की थी यदि उनका पक्षी के रूप में जनम होता तो वे यमना किनारे कदम की डालों पर तेरा डालना चाहते थे और कभी के उप्त चाहतों से ग्यात होता है कि किसी हाल में भी स्री कृष्ण के सानित में प्राप्त करना चाहते हैं कभी चाहे उन्हें इसके लिए किसी भी ओनी में जन्म क्यों ना लेना पड़े अब कभी का बताए कि या लकुटी या रुकामरिया पर राजति हूँपुर को तजीडारों आठम सिद्धी नवो निदी के सुख नंद की गाय चलाय विसारों प्रस्खान कभी इन्हें आखिरू सो ब्रज के बन बाग तड़ाग नहारों कोटी के एकल धोत के धाम करीलिके कुणजन वूपर वारों भावाथ है कि उग्दिक पंक्तियों में कभी रस्खान की सभईये से उद्रत हैं कभी इन पंक्तियों के मारदन से कहना चाहते हैं कि कि उन्होंने बताया कि उन्हें गोकुल के गाओं वालों की लाटी और कम्बल है तूं तीनों लोग का राज लगाना या त्याग ना पड़ा क्योंकि वे चेस्टा करने के लिए तैयार हैं कभी कहते हैं कि वे नंदी की गायों को चराने का सुख भी राप्त करना चाहते हैं और वे वहां रहना चाहते हैं कहां पर प्रजवासियों के साथ वागो तसरावोरों को पूरा जीवन नहाने की चाह रगते हैं कभी आगे कहते हैं कि कभी तरी ब्रजूमी की कटिली जाड़ियों के लिए भी मैं वो कभी महल त्यागने को तयार है अब इसका भावार्थ है तिर इसके बाद बताए कि मोर पंका सिर्फ उपर राकियों गुंजी की मालिक गरेब पहरोंगी अब इन पंक्तियों कभी कहते हैं कि रस्खान के सविये उद्रत है और इसमें बताया है कि कभी दोर रचित पंक्तियों में कृष्ण की आतुलने सोंदर के बारे में चित्रण हुआ है जिसमें गोपिय कृष्ण का रूप धारन कर लेने से चाय भरी हुई हैं और गोपिय कृष्ण के लिए सिर्फ के ऊपर मोर पंक रखने तयार हैं गुंजों की माला पहनने तयार हैं पीला वस्तधारन करने में तयार हैं और बनकी गाय, और गौला के साथ ब्रहमन करने के लिए भी तयार हैं गोप्यआ श्री कृष्ण के लिए हर स्वाम करने रचने तयार मृली धार अर्थार्थat किरष्ण के ओठों से लगी मांसरी को अपने होटों से लगाने को वो एक्षो नहीं है लेकिन वो उनके साथ रहने और भ्रहमण करने तैयार है अब आगे हम पढ़ेंगे कि पंक्तियों को देखते हैं आगे कि क्या आगे क्या है कारणी देयांगुरी रही वो जब ही मुरली दुनी मंद बजय है मोहे नी तानल सो रसखानी अटा चड़े गोधन गय है तो गय है तेरी काउं सी गरे ब्रजलोगनी काल ही कोव कितनो समझे हो माईरी वामुक्ती मुसकानी समहारी न जेह न जेह न जेह अब इसका भाब आरते इन पंक्तियों का बताया रसखानी चीज़ें कि कभी इन पंक्तियों के मार्द्यम से क्रिष्ने के मनोहर मुरली की दुन और उनकी आकर्शक मुस्कुराच्चिव पभाव को वर्णित कर रहे हैं कभी गोपियों की विवश्था का वर्णन करते हूं कहते हैं कि गोपियां चाहकर भी स्री किष्न के फ्रेम के अभाव में नहीं रह सकती तसकों पंक्तियों में गोपियां कहती हैं जब क्रिष्ट की मुरली की मदुर और मनोहर धुन गुझेगी तो अपने अपने कानों में अंगली डालके रख लेंगी ताकि उन्हें वो मदुर संगीद सुनाई ना पड़े क्योंकि क्रिष्ट की मुरली की धुन में मगन होकर गाएं भी अटारी पर चड़ने लगती हैं ब्रजवास ही कह रहे हैं कि क्रिष्ट की मुरली की मदुर्द्वानी वातावरण में गुंजेगी तो उसकी धुन सुनकर गोपियों की मुस्कान समहाले नहीं समलेगी उस मुस्कान से ज्यात होता है कि वे सारी गोपियों ब्रजवास ब्रज की गोपियों गूपूपी हुए है आगे पढ़ेंगे हम् क्रश्न के प्रेम में गोपी होई कहा दोबारियों में हम पॉपी हुइब typical प्रस्च्ण अभ्यास करेंगे प्रजभूमी के प्रती कभी का प्रेम धिंकें रूपों में भी व्यक्त हुआ है उत्तर कभी को प्रजभूमी से गहरा प्रेम है वाई इस जनब में भी नहीं अगले जनब में भी प्रजभूमी के वासी बनना चाहते हैं और गौाला बनाए गाय बनाए चाहे अख्षी बने चाहे पत्तर बने हर हाल में वे प्रगोमी में रहना चाहते हैं और अपना जीवब सर्वस निचावर करने के लिए भी तैयार हैं अब है कभी का ब्रेज के वन बाग और तालाब को नहारने के पीछे क्या कारण है? कभी का ब्रेज के वन बाग और तालाब नहारने का कारण है कि स्री कृष्ण का जुड़ाओं महसूस करता है, कभी स्री कृष्ण का अनए भक्त है, अपने आराद से जुड़ी बस्ती होने स तुआ करती हैं अब प्रश्ण है तीसरा एक लगती और कामरिया कभी सब नचावर करने की क्यों तैयार है क्यों की सब से महत्पूर्ण है वो कृष्ण जी इसलिए कृष्ण की एक एक चीज से वे महत्पूर्ण है उनके लिए यही कारण है कि कृष्ण की लाठी और कंबल के लिए जो सभी कुछ निशावर करने तैयार हैं प्रस्ट चार है कि सकी ने गोपी से कृष्ण का कैसा रूपधारन करने का अगरे किया अपने पंक को मुखुट बनाया गले में गुंज की माला और शरीद में पीला वस्तधारन किया हाथ में लाठी लेने का भी आगरे किया प्रस्ट पांच आपके विचार से कभी पशु पक्षी और पहाड के रूप में कृष्ण का सानिद क्यों प्राप्त करना चाहते हैं तो उत् किरशन जी से बहुत ही लगाव जुड़ा हुआ है प्रस्ट छे चौते सवैये के अंतार गोपियां आपको क्यों विश्ब्सक करपाती हैं उत्तर चौते सवैये के अंतार गोपियां अपने आपको इसलीं हैं य। करprene archa ब kicking सो पाना उनके लिए कुर्ण है इसके लिए भि मुस्कान के कारण अपने तन्मन पर अपना नियंत्रड नहीं कर पाती है अप रस्न हम साथ पढ़ेंगे कोटी के काका है कोटी के कलगोद के धाम करील की कुंजन उपर वारो माहिरी वा मुख के मुस्कानी समय जेहन तो कोटी के कलगोद का उत्तर है रस्कान प्रजभूमी से इतना प्रेम करते हैं कि वह वहां के काटेदार करील के कुंजों के लिए करोडों महलों के सुखों को भी निच्छावर करने तैयार है और महलों के सुख सुखिधा त्याग क प्रजभूमी में रहना पस्मिक अभे मायरी वा मुख मुख्वकानी समरी ना जेह ना जेहों का एक गोपी कृष्ण की मधुर मुख्वकान पर इतनी मुख्व है कि उसमें कृष्ण की मुख्ता जेली नहीं जाती वर पूरी तरह उस पर समर्पित हो गई है कालिंदी कुल समर्पित की दारण में कावण की आवरत्ति के कारण अनुप्रास अलंकारी क्योंकि कास अब इसमें बार बार आया है इसलिए इसमें अनुप्रास अलंकार की अभी व्रत्ति है अब है काव भी सो अंदर इस पर सुकरें या मुर्ली मुर्ली धर की अधरा ना धरी अधरा न दरोंगी उता इसमें यमक अलंकार का सौंदर है क्योंकि मुर्ली मुर्ली धर में सबंग यमक है अधरान धरी अधरान नामें भी सबंग यमक है अधरान अधरों पर अधरान उंटों पर नहीं अडुप्रास अलंकार का सौंदर तिखता है फे प्रस्नदस रचना और अभिव हुआ उसी प्रकारी मात्र भूमी के प्रति अपने मन भावों को अभी व्यक्त करें आप बचो यह इस प्रस्न का उत्तर आपको स्वयम लिखना है यह आपका ग्रहकार है जिसे आपको बुक पर लिखना है और प्रस्न 11 में हमको बताये कि रश्खान के इन सवईयों का सिक्ष और उसके उत्तरों को अर्थों को पढ़ें प्रस्न 12 सूर्दास तथा रचित क्रिष्ण के रूप सोंदल सम्मिद्न को भी पढ़ें आपको यह प्रस्न को भी आपको खुद ही पढ़ना क्योंकि रचना जम्मनी सारे अर्थ भावार्थ सब आपको पढ़ाया उसी तरह झाल जम liberty आपको यह थो यह प्bonकि मिद्न को भी आपको यह रच्टा सूर्वे च्ट्टा सोंदल सम्में झाल झाल